हलो साथियों जो SSC की नई भरतिक इंतिजार कर रहे थे फ्रेंट्स उनके लिए खुसखपरी है और ongoing जो एक्जाम चल रहा है इसका क्या railway के ग्रूप D के एक्जाम पैसर पड़ेगा इसके विसे में बात करने वाले हैं फ्रेंट्स देखें 6 जुलाई के डिट में आपका SSC का नया केलेंडर जो है जारी हो चुका है यहां पर आप देख पा रहे होगे को बाइक आदर कौन कौन सा एक्जाम कब कब होना आता है वाला है तो यहां पर month of exam आप देख पारे होंगे फिर जुलाई के अंदर होने वाला है उसके बाद दूसरा में SSE selection पुष्ट आता है जिसके अंदर काफी कम candidate होते हैं अप रॉक्स में 5-7 लग candidate होते हैं तो इनका exam जो है वो अगस्त में लेना प्रस्तावित है तो definitely अगस्त में इसका exam हो जाता है तो मुश्किल से इसका 3-4 दिन में एक सब्ता के भीतर इसका exam जो है वो complete हो जाएगा तो group D के exam पे इसके कोई खास जादा प्रभाव पढ़ने वाला है नहीं उसके बाद recruitment of head constable ministerial in दिल्ली पुलिस 2022 तो दिल्ली पुलिस के अंदर जो head constable का exam है उनका October में लिया जाना है तो देख सकते हैं फ्रेंट्स यहाँ पे अगस्त के बाद सितंबर का महना आपको पूरा का पूरा clear बता दिया गया है खाली रहेगा तो इन सितंबर के मन्त में आपका obviously बात है भाई group D का exam definitely हो जाना है तो यदि किसी को dot पर रहा है कि यार इस बार group D का exam late होगा या फिर क्या होगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसी वज़े से सेड्यूल को एक मैना यहाँ पर late किया गया है तो यहाँ पे बीच में एक मन्त का gap है यहाँ पर definitely आपका देड़ मन्त के अंदर जो है वो group D का exam को रफा दफा एकदम पूरा का पूरा clear कर दिया जाएगा तो आप यहाँ से समझ गए होंगे भाई कि अब आपका group D के exam में कोई भी late नहीं होने वाला है ठीक है अगर किसी के मन में dot हो को भाई late होगा क्या होगा तो आप भ्रहम में होगा सबसे ज्यादा नुकसान किसी का नहीं होने वाला है भाई केवल आपका तो definitely सितंबर के अंदर आपका group D का exam complete खरा दिया जाएगा ठीक है वहीं यहाँ पे recruitment of constable मतलब constable का ही exam है देली पुलिस के अंदर driver का इनका exam जो है वो October 2022 के अंदर होना प्रस्तावित है और उसके बाद आप यहाँ पर देख पारेंगे friends यह सारे calendar को आप देख पारें इसक करके आप चेक कर लिजेगा हालांकि most awarded जो है वो SSC GD है उसके मिसे में आपको यहाँ पर बता ही देता हूं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे friends SSC GD 14 नंबर पे constable GDN Central Armed Police Force SSF and Rifleman in Assam Rifle तो भाई इनका जो date of advertisement है वो 10-12-2022 मतलब इसी वर्स आपका December के मन्त में इसका advertisement को release कर दिया जाएगा इसका last जो form fill update है friends वो 19-1-2023 मतलब कि 19-2023 को last form fill update रहेगा और March-April के अंदर 2023 में exam इसका प्रस्तावित होना है तो भाई definitely जो भी बंदे इस बार जिनका marks कम रहा या फिर select नहीं हो पाएं तो भाई आपको लग जाना चाहिए और 2023 के अंदर आपका SCMTS का exam आप देख पा रहे होंगे यहां पर date of advertisement जो है वो 25 जनवरी है और 24 फर्वरी को इसका जो है वो date of closing रहेगा advertisement का वहीं अप्रेल माई के अंदर इसका exam होना प्रस्तावित है ठीक है और यहां पर recruitment of constable exclusive male and female देले पुलीस के अंदर जो है इसका date of advertisement ज जो है वो अपरिल माई के अंदर होना प्रस्तावित है तो उमीद करते हैं फ्रेंट CCS आपको समझ में आ गया होगा और group D के exam पे इसका कोई खास प्रफ़ा पढ़ने वाला है यहां पर group D के लिए एक मन्त के बीच में gap दे दिया है सितंबर के मन्त में और किसी को dot लग रह लिए में तब तक लिए नमस्कार